हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आई होप आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही हो और आप लोगों ने लगभग 80% अपना सिलेबस खत्म करने वाला हो। तो उसी की घड़ी में हम लोग भी क्या आ गए, अपने सिलेबस एंडिंग की ओर आ गए, है ना। ये लास्ट सेकंड चैप्टर होगा, इसके बाद एक और चैप्टर बचा आपका इतिहास का, उसके बाद पूरा एसएसटी कंप्लीट हो गया। तो ये बहुत बड़ी बात है कि बच्चों मेरे साथ आपने भी पूरे एग्जाम सीरीज में साथ दिया और हर एक चैप्टर हर एक सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से पढ़ा। तो हम लोग पूरी आशा करते हैं कि आपके एग्जाम बहुत अच्छे जाएंगे, ठीक है। तो चलो देरी नहीं करते, हम पहले एग्जाम पूरा अपने चैप्टर खत्म करते हैं, फिर एग्जाम के कुछ टॉपिक्स पे टिप्स पे आएंगे, ठीक है। देखो पहला क्या है भाई हमारा आज का अध्याय, अध्याय 19, लोकतंत्र में जनसहभागिता, ठीक है। ये आपके इस चैप्टर से आपके क्या है 6 मार्क्स के क्वेश्चन ही आएंगे। ये संचार माध्यम के साथ जुड़ा था, संचार माध्यम में क्या था, 1 मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे थे, यहाँ से आपके क्या है 6 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इस इस अध्याय को कैसे देखना है हमने, बड़े मतलब क्या है बड़े क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग देखना है कि इसको 100 से आप 150 शब्दों में लिख सके, ठीक है। चलो चैप्टर के एनालिसिस पे आ जाते हैं। इस चैप्टर में आप क्या क्या पढ़ते हैं, क्या क्या पढ़ते हैं भाई, मतदान क्या और क्यों, मतलब मतदान क्या होती है, कौन से लोग मतदान देते हैं, मतदान की प्रक्रियाएं क्या होती हैं, मतदाता व्यवहार क्या है कि लोग किस क्या सोच के मतदान दे जाते हैं, आपने ये सब चैप्टर में पढ़ा होगा, ठीक। मतदान प्रक्रिया छह अलग अलग प्रक्रियाएं होती हैं जो, जो चुनाव आयोग कंडक्ट कराता है, चुनाव आयोग राज्य निर्वाचन आयोग होता है, केंद्रीय निर्वाचन आयोग होता है, ये कि अलग अलग समय में चुनाव कराते हैं, तो उसकी कुछ प्रक्रियाएं होती है, आपने ये देखा होगा, है ना। भारत में विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं के प्रतिनिधित्व, मतलब आ, महिलाओं का प्रतिनिधित्व कितना है, एस टी एस सी का प्रतिनिधित्व कितना है, इनको क्यों प्रतिनिधित्व दिया जाता है, आपने ये सब पढ़ा होगा चैप्टर में, है ना। दबाव समूह, प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं, जैसे कुछ पर्यावरणीय मुद्दे हैं, है ना। आपने पिछले अध्याय में पढ़ा कि जैसे क्या था नि, नियमगिरी के पर्वत का, है ना। तो नियमगिरी पर्वत में क्या था, कुछ दबाव समूह भी एक्टिविटी ली कि भाई उन्होंने सरकार पर दबाव लाया कि आप इनकी बात सुनो, इनके क्या बोल रहे हैं उसको सुनो, इनकी क्या इनकी क्या मांग है उस सबको सुनो। तो क्या ऐसे कुछ दबाव प्रेशर ग्रुप्स बनते हैं, ठीक है, जो सरकार से वार्ता करते हैं, ठीक। लोकतंत्र और संगठन, तो दबाव सभी समूह होंगे, अलग अलग संगठन बनते हैं, जैसे मजदूर संगठन बनता है, कुछ ट्रेड, कुछ व्यापारिक संगठन बनते हैं। ये सब क्यों बनते हैं, ताकि उन संगठन के जो है, जैसे मैं काम कर रही हूँ, वैसे कोई अलग काम करेगा, अलग अलग टीचर्स काम करेंगे, तो टीचर्स का भी क्या है एक संगठन बनता है, ताकि पूरे टीचर्स की मांग को क्या है सरकार तक पहुंचाया जा सके। तो वही कि अलग अलग कामों के अनुसार, रुचियों के अनुसार क्या डिफरेंट संगठन बनते हैं। और ये संगठन बनने की आवश्यकता क्यों होती है भाई, ताकि हर कोई पर्सन जाके बोलेगा क्या, अगर पूरे टीचर्स हैं आपके स्कूल के, है ना, वैसे बहुत अलग अलग जगह टीचर्स होंगे, तो अगर आपके स्कूल का कोई टीचर है, दूसरे स्कूल का कोई टीचर है, उसे कोई मांग करनी है या उन लोगों को लगता है कि हमारी शिक्षा पद्धति में सुधार होना चाहिए, तो हर कोई इंडिविजुअली जाके बोलेगा क्या नहीं। इसलिए क्या होगा, शिक्षकों का एक संगठन होगा जो पूरे शिक्षकों के साथ बैठेगा, बात करेगा और उसके बाद एक निर्णय लेगा कि हमें सरकार से क्या मांग रखनी है, है ना। कभी कभी देखते हैं ना शिक्षा कर्मियों का क्या होता है, आंदोलन होता है, तो ये क्या संगठन बनते हैं, उनके नेतृत्व में फिर क्या होती है, पूरे जो उनके शिक्षाकर्मी होते हैं वो क्या काम करते हैं। तो इसी तरह का अलग अलग कामों के अकॉर्डिंग क्या होते हैं, संगठन बनते हैं, ठीक।
व्यवसायिक हित समूह होते हैं। और उसके बाद क्या कहेंगे, मीडिया और सहभागिता, कि मीडिया की क्या भूमिका है पूरे लोकतंत्र को स्थापित करने में, जन सहभागिता बनाने में, तो आप ये चैप्टर पढ़ते हैं, ठीक है। तो इस चैप्टर में आपने इतनी चीजें पढ़ी, ठीक है ना। चलो अब आ जाते हैं हम अपने चैप्टर पे, ठीक है, मतदान क्यों और क्या। अच्छा चलो पहले तो बताओ कि आप लोग के यहाँ गाँव में चुनाव होता है, है ना, शहर गाँव जहाँ भी रहते हो चुनाव होता है, आप लोग वोट देते हो क्या? नहीं, क्योंकि भाई हम आप तो 18 वर्ष से ऊपर नहीं हो, लेकिन मैं वोट देती हूँ। क्यों? क्योंकि मैं 18 वर्ष से ऊपर हूँ, है ना। तो भाई मतदाता कौन? सिंपल सी बात है, जो भारत का नागरिक है और जो 18 वर्ष से अधिक है। मतदाता कौन? बस इतनी ही बतानी है भाई, जो भारत का नागरिक हो और उसकी आयु 18 वर्ष से अधिक मतदान देने जा सकता है। और क्या भाई, अगर मैं आई हूँ अचानक से मतदाता मतदान देने चले जाऊँगी क्या? नहीं, मेरी पहले क्या है वो मतदाता सूची में मेरा नाम होना चाहिए। अगर आप टेकारी गांव के हो, है ना, या को समझ लो रायगढ़ के हो, टेकारी गांव के हो या किसी भी गांव के, तो आप जब 18 वर्ष के होगे तो टेकारी गांव में आपका क्या है, नाम जुड़ा होना चाहिए कि भैया ये फलाना के लड़का, ये फलाना एदे में थे, है ना। तो वो मतदाता सूची लेकर क्या है आप वोटर वोट, वोटर वोट देने जाओगे, ठीक है। तो वही क्या होता है मतदान। क्यों जरूरत है भाई? क्योंकि क्या है, हमारा देश लोकतांत्रिक है, लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार, तो जब लोग ही चुनेंगे तब सरकार बनेगी। तो लोगों के चुनने की प्रक्रिया क्या होती है? चुनाव। तो चुनाव में वोट कौन देगा? हम लोग हैं ना, हम जनता है, तो जनता ही क्या करेगी वोट। इसलिए क्या है, जो जनता के द्वारा चुनी हुई सरकार बनती है, है ना, लोकसभा में हो गया, राज्य विधायिका तो बनती है, तो उसमें वोट कौन देते हैं? हम। तो समय समय पर चुनाव होते हैं ना, जैसे अभी क्या है 2023 के आपके नवंबर दिसंबर में क्या होंगे, राज्य विधानसभा चुनाव होंगे कांग्रेस और भाजपा के बीच। जैसे अभी काका की सरकार है, है ना, तो हो सकती है वो चेंज होगी या काका की सरकार आएगी, ये बात चलना शुरू हो गई क्योंकि आज से छह महीने बाद क्या चुनाव है। तो यही क्या है, हर पांच साल में चुनाव होते हैं, ठीक है। तो चुनाव प्रक्रियाएं उसमें शामिल होती है, ठीक। मतदान व्यवहार से क्या आशा है, मतदान क्या और क्यों। मतदान व्यवहार से मतलब क्या है, मतदाता क्या चीजें सोचता है, मतदान क्या व्यवहार करता है। मतलब मैं मतदान देते जाऊंगी तो मेरा मतदान व्यवहार क्या होगा, मैं वोट दूंगी, मैं ये सोचूंगी कि वो मतदाता जिसको दे रही हूँ, जो हमारे यहाँ प्रतिनिधित्व खड़े हुए हैं, है ना, वो क्या सही है, क्या वो हमारी मांग या हमारे एरिया के लिए डेवलप कर रहे हैं, क्या वो विकास की प्रक्रिया में, क्या वो शिक्षा को ध्यान दे रहे हैं, क्या वो हमारे लिए काम करेंगे। ये सब चीजें जब सोच के हम वोट देते हैं तो वो क्या मतदाता व्यवहार बनाता है कि हम वोट देने जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं, हम किन चीजों से प्रभावित होते हैं, क्या हम धर्म को देखकर वोट देते हैं, जाति को वोट देख देख के वोट देते हैं, अपने पहचान वालों को देख के देखते हैं, अमीर को देखते हैं, क्या चीजें देखकर हम वोट देते हैं, वही क्या होता है मतदाता व्यवहार, ठीक है। चलो, सभी लोकतांत्रिक देशों में एक निश्चित आयु सीमा ऊपर पूरी होने वाले लोगों को वोट डालने का अधिकार दिया जाता है। जितने अधिक लोग किसी भी लोकतांत्रिक चुनाव में मत देते हैं, उस चुनाव के बाद उससे बनने वाली सरकार उतनी ही अधिक लोकतांत्रिक होगी, है ना। पता चला पूरे गांव में हजार लोग हैं, केवल 100 लोगों ने वोट दिया, है ना, जिसमें से एक 80 वोट से जीता, एक, एक को 20 वोट मिले, ठीक है। तो इसमें से 900 लोगों ने तो वोट ही नहीं दिया और 900 लोग वोट ही नहीं दिए तो भैया, लेकिन चुनाव में 100 लोग वोट दे दिए, मत इसको ज्यादा मिल गया तो भाई ये तो जीत गया, लेकिन क्या पूरे लोगों ने वोट दिया? तो क्या ये लोकतांत्रिक होगा कि सिर्फ कुछ ही समूह के द्वारा दिया? इसलिए क्या चुनाव में जितने लोग ज्यादा लोग वोट देंगे उतना ज्यादा की चुनाव प्रक्रिया और लोकतांत्रिक सरकारें अच्छी बनती है, ठीक। भारतीय संविधान में पहले कोई भी नागरिक जिसकी आयु 21 वर्ष थी या उससे ऊपर थी वह अपने क्षेत्र में होने वाले स्थानीय निकायों, राज्य विधानसभाओं, लोकसभा में चुनाव मत दे सकता था। लेकिन 61 संविधान संशोधन के माध्यम से इसे कम करके 18 वर्ष कर दिया ताकि देश में युवा वर्ग चुनाव में भागीदारी कर पाए। लेकिन क्या सभी योग्य मतदाता भाग लेते हैं? मतलब क्या है, 1989 में क्या किया गया, एक संशोधन किया गया कि जो वोट डालने का जो आयु था वो 21 वर्ष से क्या कर दिया, कम करके 18 वर्ष। तो आज मतदाता कौन है भाई? जो भी 18 वर्ष से अधिक है और उसकी नाम मतदाता सूची में है वो क्या है, मतदाता होता है, ठीक। चलो आगे आ जाओ, मतदान प्रक्रिया। मतदान प्रक्रिया क्या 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 होती है भाई? मतदाता सूची तैयार होती है, निर्वाचन प्रक्रिया होती है, ठीक है। नोटा बटन मतलब क्या होता है, जब कहीं पे आप नाम, जैसे आप जब वोट देखने जाओगे ना तो समझ लो ये कोई राम ए नाम का है, बी नाम का है, सी नाम का, डी, तो यहाँ पे एक होगा नोटा, मतलब मुझे इनमें से कोई पसंद नहीं है, इसलिए मैं क्या दबा दूंगी, नोटा, कि भाई मुझे ये चारों कैंडिडेट नहीं चाहिए, तो मैं अपना वोट खराब नहीं करूंगी, मैं इस दे दूंगी कि मुझे इनमें से कोई नहीं पसंद है, ठीक। गुप्त मतदान होता है, मतलब क्या होती है, हमारे यहाँ जब आप मतदान देने जाते हो तो आप बता के नहीं जाते कि मैं इसको वोट दे रहा हूँ, उसको वोट दे रहा हूँ, या आप जब मतदान देते हो तो कोई देखता नहीं है। वो क्या होता है गुप्त मतदान, कि आप एक बक्से के पास खड़े होकर बटन दबाते हो, इवन जो वहाँ चुनाव अधिकारी बैठते वो भी आपके मतदान को नहीं देख सकते, केवल आपको ऐसा टिक लगा देंगे आपके हाथ में और जाओ अपना मतदान चुपचाप देखे आओ, ठीक। अप्रत्यक्ष मतदान क्या होता है भाई, जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, है ना, आ, समझ लीजिए राज्यसभा के लोग हैं, इसको हम नहीं चुनते, हमारे द्वारा चुनी हुई सरकारें इसको चुनती है या लोग चुनते हैं। जैसे राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य विधायिका, लोकसभा सब लोग भाग, राज्यसभा भाग लेते हैं, राज्यसभा का चुनाव राज्य विधायिका करती है। तो ये क्या अप्रत्यक्ष चुनाव होते हैं कि उनको जनता डायरेक्ट नहीं सुनती चुनती, जो जनता के द्वारा चुने हुए लोग होते हैं वो उनको चुनते हैं, ठीक है। राइट टू रिकॉल, जैसे ये क्या पंचायती राज में पाया जाता है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपने किसी पंचायत में का चुना दिया रामू को, राम का कहा है अच्छा काम ही नहीं कराते, तो कैसे करबो? ऐसा नहीं कि वो पांच साल थे, आपको लगता है कि वो काम नहीं कर रहा है तो आप तुरंत अपने पूरे गांव के इकट्ठा करके उसको क्या कर सकते हो, उसको वापस बुला सकते हो। उसके लिए प्रक्रिया होती है, लेकिन ये व्यवस्था दी गई है कि पंचायती राज्य व्यवस्था में या नगर पालिका में अगर ऐसा लगता है कि वो आपके कुछ प्रतिनिधित्व है वो काम नहीं करे तो आप उनको मतदान प्रक्रिया द्वारा वापस बुला भी सकते हो, ठीक है। तो ये सब कहते हैं चुनाव प्रक्रियाएं होती है, ठीक है। चलो इसको ब्रीफ में देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या आ सकता है, मतदान प्रक्रिया के छह बिंदु लिखकर संक्षिप्त व्याख्या कीजिए, ठीक। तो मतदान प्रक्रिया के छह बिंदु जो आपको बुक में दिए है वही लिखना है। मतदान प्रक्रिया होती बहुत अलग है, लेकिन आपको बुक में इन छह बिंदुओं के बारे में बताया गया तो आपको इन छह बिंदुओं के बारे में ही लिखना है, ठीक है। पहला क्या है, मतदाता सूची, ठीक। चाहे वो संसद का चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो, आपके नगर पालिका चुनाव हो, नगर पंचायत चुनाव, जो भी हो, आपका नाम मतदाता सूची में होना चाहिए। मतदाता सूची का कौन बनाएगा भाई? चुनाव आयोग बनाएगा। चुनाव आयोग का काम ही क्या होता है? चुनाव कंडक्ट कराना, मतदाता सूची बनाना, ठीक। तो मतदाता सूची बनाएगा और जिसका जिसका नाम मतदाता सूची में है, सपोज लो मेरा नाम रायपुर में है तो मैं रायपुर के कोई भी चुनाव होगा उसमें वोट देने जा सकती हूँ, ठीक है। मतदाता सूची में नाम किसका होगा? जो 18 वर्ष से अधिक होगा और वहां का स्थानीय निवासी होगा, ठीक। संसद, विधानसभा तथा स्थानीय निर्वाचन के लिए प्रत्येक प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र की एक साधारण निर्वाचक नामावली होगी। किसी नागरिक को केवल धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग के आधार पर मतदाता सूची में सम्मिलित होने से वंचित नहीं किया जा सकता। भारत का प्रत्येक नागरिक जिनकी आयु 18 वर्ष से है अधिक है वो मतदाता में पंजीकृत होगा। आप किसी को नहीं बोल सकते, जैसे आपके गांव में क्या है अलग अलग जाति के लोग रहते हैं, तो आप किसी को ये नहीं बोल सकते कहते हैं वो जाति घर सकते वोट नहीं दे। हमारे देश में चाहे किसी भी जाति, धर्म, व्यवसाय किस भी हो, सभी को वोट देने का अधिकार होता है, ठीक। <coughs> निर्वाचन प्रक्रिया। <coughs> निर्वाचन प्रक्रिया का प्रारंभ राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा जारी सूचना से होता है। निर्वाचन प्रक्रिया, निर्वाचन आयोग निर्वाचन कार्यक्रम की घोषणा करता है। उम्मीदवारों का नामांकन पत्र, उम्मीदवारों का नाम वापसी, निर्वाचन अधिकारी की उम्मीदवारों की अंतिम सूची तैयार करना तथा गैर मान्यता प्राप्त दलों को निर्दलीय उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह आवंटित करना, ठीक है। चुनाव प्रक्रिया क्या होगी? निर्वाचन प्रक्रिया में बहुत चीजें होती है, जैसे कि कौन कौन चुनाव में खड़ा होना चाहते हैं वो नामांकन करेंगे, <coughs> फिर उनके नामांकन की जांच होगी कि सच में ये वही व्यक्ति है, इसने सही जांच किया ही नहीं, इसने अपनी संपत्ति के बारे में सही कहा कि नहीं, इसने शिक्षा कितनी की है, ये सब जांच होता है। फिर फाइनल लिस्ट बनता है कि हाँ इतने इतने लोग चुनाव में खड़े होंगे। <coughs> जैसे कांग्रेस भाजपा क्या एक राष्ट्रीय दल है, लेकिन कुछ लोग होते हैं निर्दलीय खड़े होते हैं ना, हमारे चाचा काका मन कभी कोई खड़े हो जाते ना तो मतलब निर्दलीय खड़े हो गए, तो चुनाव आयोग क्या करता है, उनको अलग अलग चिन्ह आवंटित करता है। फिर क्या करता है, चुनाव की डेट डिसाइड करता है। तो ये सब क्या है, पूरा निर्वाचन प्रक्रिया में आती है, ठीक है। तो आपको 2 से 3 लाइन इसके बारे में लिख देना है, ठीक। अगला होता है नोटा बटन। नोटा बटन मैंने बताया ना क्या होता है भाई, कि आपके जो निर्वा नामावली दी है उसमें एक नाम होता है, एक का ऐसा बटन होता है जिसमें आप अगर किसी को नहीं चाहते तो आप नोटा बटन दबा दो। जैसे आपके क्लास में कैप्टन चुनाव हुआ, 3 लोग खड़े हैं, ठीक, तो आपको तीनों को वोट नहीं देना, तो एक बटन क्या होगा, नोटा बटन, कि मैं इनमें से किसी को नहीं चुनूंगा, ठीक। निर्वाचन में पारदर्शिता लाने हेतु इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का उपयोग करते हैं। इसमें मतदाताओं के नाम चुनाव चिन्ह के साथ अब एक और बटन जोड़ा गया है जिसे नोटा बटन कहते हैं। इसका उपयोग हम किसी भी उम्मीदवार को पसंद नहीं में से सबसे नीचे दिया जाता है करते हैं तब कर सकते हैं। जब आपको कोई भी मतदाता पसंद, आपको जब जो खड़ा है उम्मीदवार उसमें से कोई पसंद नहीं हो तो आप क्या कर सकते हैं, नोटा का प्रयोग कर सकते हो, ठीक। गुप्त मतदान, हम जिस किस किस उम्मीदवार को वोट वोट दे रहे हैं ये हम किसी को नहीं बताते। जो वोटिंग पद्धति होती है वो क्या पूरा गुप्त रूप में हो सकती है ना, कि आप वहां पे 4 लोग अलग अलग बैठेंगे, लेकिन जब वोट जब देंगे एक बक्से के पास तो वहां पे देखने वाला कोई नहीं होता। इसी को क्या कहते हैं, गुप्त मतदान, ठीक।
अप्रत्यक्ष मतदान, इसमें राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है। राइट टू रिकॉल, यह स्थानीय निकायों पर लागू होता है, जिसके तहत पंचायत या नगर पालिका में 50% प्रतिनिधियों के हस्ताक्षर और ग्रामवासियों के 2/3 बहुमत से किसी प्रतिनिधित्व, पंच, सरपंच, पार्षद आदि को पद से हटाया जा सकता है। यह नियम छत्तीसगढ़ में भी लागू है। ठीक, राइट टू रिकॉल मतलब जैसे आपने कोई पंचायत आपके यहाँ बना है, उसमें कोई भैया खड़े हैं, भैया जीत गए, लेकिन भैया काम नहीं करते, तो हमन काय करबो, गांव वाले मन मिलके ओला वापस बुलाबो। तो गांव वाले मन वापस कैसे बुलाई, गांव के पूरा जतका अगर 1000 जन हाबे तो 500 जन मिलही, हस्ताक्षर करही कि हमला एला हटाना है भैया, ओकर मतदान होई तो ओकर बाद का है हम वो भैया ला हटा सकते हैं। यही क्या होता है, राइट टू रिकॉल, वापस बुलाया जाना। ठीक, तो चुनाव अगर प्रक्रिया आएगी तो आपको ये चीजें लिखना है, मतदाता सूची, निर्वाचन प्रक्रिया, नोटा बटन, गुप्त मतदान, अप्रत्यक्ष मतदान, राइट टू रिकॉल, तो इन सब के बारे में लिखना होगा। ठीक, चलो आगे आ जाते हैं। भारत में मतदान व्यवहार। मतदान व्यवहार मतलब क्या है भाई, लोग वोट देने जाते हैं नहीं जाते हैं, लोग क्या क्या सोच के वोट देने जाते हैं, लोग क्या चीज़ों से प्रभावित होते हैं। जैसे क्या है, कई जगह लोग धर्म को देख के देते हैं, जाति को देखते हैं कि भाई वो तो मोर जात वाले हरे, मैं वही चला दूँ, है ना, ओदे भैया मोरे काम करते, मैं तो मोरे गाँव वाले हरे, मैं वही चला दूँ रे भैया, मैं और कोनो नहीं दिया। बाकी वो काम करे ना करे, है ना, अगर कोई धनवान व्यक्ति है वो पैसा खिला दिया, अरे भैया वो तो पिछले बार साड़ी बांटे रही से, अरे ओदे हा तो उस समय गैस चूल्हा बाटी से, तो मैं तू हिल दूँ, है ना। तो ये सब मतदान व्यवहार होता है कि लोगों की जो सोच डेवलप होती है जिसके प्रभावित होकर क्या कहते हैं वो मतदान करते हैं। तो यही क्या है, मतदान व्यवहार होता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, लोग देश को हित को भी देखते हैं। जैसे कुछ समय में देखा गया कि क्या थी, जब लोगों ने ये देखा कि भैया जो हम राष्ट्रहित है वो सर्वोपरि है, तो बाकी सब चीजों को हटा के राष्ट्रहित में भी मतदान किया गया। ठीक है, तो यही क्या है, व्यवहार है जो समय के अनुसार, परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहता है। ठीक, चलो इसके प्रश्न में आ जाते हैं। मतदान व्यवहार से क्या आशा है, मतदाता किसे कहते हैं, मतदान व्यवहार को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से होते हैं। ठीक, तो देखो भाई, 18 वर्ष की आयु पूर्ण करने वाला भारतीय नागरिक जिसे मतदान का अधिकार प्राप्त है, जो संसद और विधानमंडल के चुनाव में मतदान कर सकता है, उसे मतदाता कहते हैं। 18 वर्ष से अधिक जो स्थानीय निवासी हो और जिसका नाम मतदाता सूची में, वो क्या होता है, मतदाता होता है। ठीक, मतदान व्यवहार को प्रभावित करने वाले तत्व क्या होंगे, जातिवाद, धार्मिक मतभेद, भाषावाद, क्षेत्रीयता की भावना कि भैया अगर कोई छत्तीसगढ़ वाले हैं तो अगर कोई महाराष्ट्र खड़े हो तो हम नहीं देवन भैया, कोई बिहारी खड़े हुई तो नहीं देवन भैया, ऐसी सोचते हैं ना। उम्मीदवारों का प्रदत्त प्रलोभन कि भाई हाँ, कोई साड़ी बाटी से, एक गैस चूल्हा बाटी से, या एक चुनाव के एक दिन पहले कतका कतका रुपया दी से, ओकर हिसाब से कई जन मन वोट देते। ठीक, सरकारी कामकाज, परिवर्तन की भावना, संचार साधन, तो ये सब क्या है, मतदाता के व्यवहार को प्रभावित करते हैं कि भाई पैसा कोई कितना दे रहा है या कोई सच में काम चाहता है तो कोई अच्छे व्यक्ति को लाना चाहता है, तो इन सब बातों पे क्या होता है, मतदान का व्यवहार निश्चित करता है। ठीक है, चलो आगे आ जाते हैं। कौन कौन सी बातें मतदाताओं पर प्रभाव डालती है, बड़े क्वेश्चन आएंगे, है ना। तो मैंने इसको बताया, इसको क्या है आपको दो दो लाइन में लिखना होगा या दो से तीन मैं चीजें बता देती हूँ कि इसको कैसे लिखते हैं। ठीक, मतदाताओं के सामने एक और देश के व्यापक हित, नीतिगत बातों पर की राय आदि तत्व महत्व रखते हैं, लेकिन साथ साथ अक्सर संकुचित हित जैसे जाति, धर्म, क्षेत्रीयता, भाषावाद, स्थानीय ताकतवर लोगों का प्रभाव भी मतदाताओं के व्यवहार को प्रभावित करता है, ऐसा लिख सकते हो। मतदाताओं को लगे कि देश के कुछ व्यापक हित खतरे में हैं या फिर नीतियों में कुछ मूलभूत परिवर्तन की आवश्यकता है, तब इन संकुचित हितों को भुलाकर वे लोग मतदान करते हैं। जब लगता है भाई कि हाँ देश में बहुत अच्छा कानून बनना चाहिए या जातिवाद धर्मवाद बहुत हो गया, अब क्या है विकास की बातें करनी चाहिए, तो वही सबको छोड़कर क्या करेंगे, सबके सब एक जैसा वोट देंगे, ठीक। तो क्या व्यवहार में बदलाव होता है। वर्तमान में टीवी, सामाजिक मीडिया, पत्रकारिता के माध्यम से भी किए गए प्रचार से भी मतदाता काफी प्रभावित होते हैं। जब पता चलता है भाई कि कौन क्या काम कर रहा है, पिछले कामों का हम व्यवस्था देखते हैं कि पाँच साल हो गए तो पाँच साल में इसने ये काम किया वो काम किया, सबको बताते हैं, तब पता चलता है कि भाई हाँ भाई ये तो कहीं काम नहीं करी इस पाँच साल, काय करीस भाई, हम तो वोट दे न नाला बनाईस, न रोड चल बनाईस, न काहे पेड़ पौधा लगाईस, न पानी की व्यवस्था करीस, कहीं तो नहीं करीस यार हमारे मोहल्ला में, तो हम का दे बोला वोट बोलते हैं ना। तो वही सब क्या है, मतदाता का व्यवहार को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो आप इसमें क्या लिखोगे, पिछली सरकार का किया गया कार्य, सरकारी प्रशासन में सुगमता, लोगों तक प्रतिनिधित्व का पहुंच, ये सब क्या है, मतदाता के व्यवहार को प्रभावित करते हैं। तो आपको ये सब शब्द और डालने होंगे, ठीक। चलो आगे आ जाओ बच्चों। भारत में विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं में प्रतिनिधित्व। अब देखो पहले हमारे स्ट्रक्चर क्या है, ये केंद्र है, है ना, यहाँ क्या होती है लोकसभा, ये राज्य होते हैं डिफरेंट, है ना, राज्य, यहाँ क्या होती है विधानसभा, फिर नीचे में क्या होती है पंचायत या नगर पालिका, ये होते हैं। तो क्या होता है, डिफरेंट अलग अलग लेवल्स पे चुनाव होते हैं, ठीक है। लोकसभा और राज्यसभा का चुनाव केंद्र निर्वाचन आयोग करता है, और पंचायत और जो नगर पालिका चुनाव है वो कौन था, राज्य निर्वाचन आयोग, है ना। तो भाई अलग अलग उम्मीदवार खड़े होंगे, जैसे हमारे यहाँ भूपेश कांग्रेस से आए, विकास उपाध्याय, ये जो बहुत सारे प्रतिनिधित्व है, है ना, ये सब प्रतिनिधित्व है। नरेंद्र मोदी जी हो गए, निर्मला सीतारमन है, पहले प्रतिभा पाटिल, ये सब सरोज, है ना। तो ये सब क्या थे, अलग अलग लोग होते हैं जो कहीं से खड़े होते हैं, और जब खड़े होते हैं तो हम उनको क्या करते हैं, वोट देते हैं, ठीक है। तो यही क्या प्रतिनिधित्व कहलाता है कि कोई एस टी एस सी से है, कोई महिला है, तो इसी को क्या करते हैं हम, प्रतिनिधित्व कहते हैं, ठीक। तो क्या है, यहाँ हमें सबसे पहले देखना है कि फीमेल का कितना पार्टिसिपेशन होता है, एस टी एस सी वाली है उनका कितना पार्टिसिपेशन होता है। तो ये क्या है, देना पड़ता है, क्यों? क्योंकि जब महिलाओं अगर समाज में नहीं आएंगी, समाज की पार्ट है महिला, ठीक है, तो जब कोई नीति बनाना है और आप महिलाओं के लिए नीति बना रहे हैं, समझ लो, है ना, कि भाई महिलाओं को क्या क्या सुरक्षा चाहिए, महिलाओं को शिक्षा की व्यवस्था चाहिए, महिलाओं को क्या क्या शारीरिक प्रॉब्लम होती है, इसके लिए आप नियम बना रहे हो, लेकिन वहां पे कोई महिला ही नहीं है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि महिलाओं की प्रॉब्लम क्या है।
है ना। इसलिए क्या महिला प्रतिनिधित्व होना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। उसी प्रकार शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल कास्ट, है ना, उनके लिए नियम बनाने हैं, उनकी जरूरतों को समझना है, उनके प्रॉब्लम को समझना है, तो उनको प्रतिनिधित्व देना भी तो जरूरी है। इसलिए क्या होता है, लोकतंत्र में जब हम देखते हैं चुनाव होते हैं तो क्या है, इनको भी प्रतिनिधित्व देना पड़ता है, इनके लिए भी कुछ रिजर्वेशन रखना पड़ता है, ठीक है। तो यही होता है लोकतंत्र में विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं में प्रतिनिधित्व, ठीक। लोकसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व मैंने बताया, लेकिन आज भी क्या है, लोकसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व बहुत कम है, ठीक है, वो वन थर्ड भी नहीं है। तो इसका बहुत अभी का रीजन नहीं है, ये बहुत ज्यादा पुराने रीजन है। क्या रीजन हो सकते हैं? रूढ़िवादिता, शिक्षा की कमी, पारिवारिक बात में रहना, फैमिली में पूरा डूबे रहना, है ना, सोच उतना डेवलप नहीं हो पाना, या पुरुष प्रधान समाज जो महिला अगर खड़ी भी हो गई या महिला कुछ अच्छा काम करे तो उसका अप्रिसिएशन नहीं करना, ये सब के कारण क्या होता है, महिलाएं आज भी क्षेत्र में आगे नहीं जा पाती, ठीक। तो देखो क्वेश्चन, स्थानीय निकायों में महिलाओं का प्रतिनिधित्व, तो संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा सरकार के तीसरे स्तर के रूप में स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया, मतलब पंचायती और नगर पालिका को इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया। तो यहाँ प्रारंभ से ही महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत सीटें रख दी, मतलब अगर आपको छत्तीसगढ़ में है पंचायत चुनाव होगा या नगर पालिका चुनाव होगा तो जितने लोग भी खड़े होंगे, है ना, तो उसके कुछ क्षेत्र में लगभग महिलाओं के लिए ही आरक्षित करेगा। जैसे रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर हो गया, है ना, तो इन तीनों जगह से समझ लो दुर्ग के लिए क्या है, महिला आरक्षित कर दी जाए कि वहां जो भी उम्मीदवार होगी वो महिला ही होगी, ठीक। उसी प्रकार से एस टी एस सी के लिए भी आरक्षण किया जाता है, ठीक। हमारे संविधान में सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक दृष्टि से समाज के वंचित वर्गों को अनुसूचित तथा अनुसूचित जनजाति को मान्यता दी गई है। लोकसभा, राज्यसभा के विधानसभाओं में भी इन वर्गों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण दिया गया है। जैसे छत्तीसगढ़ में क्या है, एसटी भी है, एससी भी है, ओबीसी भी है, लेकिन ओबीसी आरक्षण नहीं होता है, एसटी एससी आरक्षण होता है। कि अगर हमारे क्या है, नब्बे सीटें हैं हमारे यहाँ, है ना, तो इसमें से क्या होगा, दस सीटें एससी वालों के लिए, पंद्रह सीटें एसटी वालों के लिए, ये क्या होता है, आरक्षण होते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप मुझे कमेंट में यह बताओगे कि हमारे राज्य में नब्बे सीटों में से कितना प्रतिशत एसटी और एससी के लिए आरक्षित की गई है, ठीक। चलो आगे चलते हैं। प्रश्न देखो, महिला और पुरुष मतदाताओं की संख्या में मतदान का प्रतिशत किसका और किसका और क्यों कम होता है? मतदाताओं, महिला मतदाता को मतदान का प्रतिशत कम होने के क्या कारण है? ऑब्वियस सी बात है, महिला पुरुष में किसका मतदान कम होता है भाई? महिलाओं का। अब उसके रीजन क्या हो सकते हैं? परिवारवाद, रूढ़िवाद, पुरुषों, पुरुष प्रधान हमारा समाज है ना, लोग, महिलाओं में शिक्षा की कमी, दूर जाने के लिए, घर से बाहर निकल के काम करने के लिए अभी भी उतने सोच डेवलप नहीं हो पाना, तो ये सब कारण क्या होता है, महिलाओं के प्रतिनिधित्व तो कम होते हैं, ठीक। चलो आंसर देखो, भारत में महिलाओं की शिक्षा दर पुरुषों की अपेक्षा कम है, इसलिए महिला मतदाता कम है। भारतीय महिलाओं में मतदान के प्रति जन जागरूकता भाव पाए गए, वो सोचती कादे बढ़ वो छोड़ना, खाना पीना बनाना है, फिर ये मना ही तक का, का, का कही मैं नहीं जा सकूँ भैया, तू जाके देख के आ जाओ, महिलाओं का यही रहता है।
महिलाओं के कार्य का बोझ अधिक होने के कारण मतदान करने में असमर्थ होते हैं, परिवारवाद के कारण, रूढ़िवादी सोच, पुरुष प्रधान सामाजिक व्यवस्था, तो ये सब कारण के क्या है, महिलाओं के प्रतिनिधित्व क्या होता है, कम होता है, ठीक है। तो इन पांचों पॉइंट को भी समझ के आप दो दो लाइन इसमें लिख दोगे तो क्या होगा, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। और अपनी सोच से लिख लो, ठीक है। मैं हमेशा बोलती हूँ आपको अगर आंसर रटोगे तो नहीं होगा, ये हर चीज अगर मैं आपको टीचर बता दे कि ये ये करना है, ये ये लिखना है, आप सुनोगे एक बार भूल जाओगे। वहीं अगर आपने इन पांच पॉइंट्स को देखकर अपने आंसर बना लिए तो कभी नहीं भूलोगे। वो S T, S, S S T का पेपर देने के बाद भी क्या ना होगा, आपको जीवन भर याद रहेगा, है ना। तो याद करने का सबसे अच्छा तरीका है खुद आंसर फ्रेम करो, टॉपिक्स पता कर लो, हाँ ये ये लिखना है, उसके बाद उसको खुद दो दो लाइन में लिखो। ये ऐसा करोगे तो कभी आंसर नहीं भूलोगे, ठीक है। चलो हम आगे आ जाते हैं। दबाव समूह, प्रेशर ग्रुप। जैसे देखो हमने नियमगिरी का पढ़ा था, है ना, उसमें क्या हुआ, आखिर क्या हुआ, पेसा कानून के कारण क्या हुआ, वहाँ खुदाई बंद हुई, ठीक है, ये भी पढ़ा, ठीक है। समय समय पर क्या होते हैं, पर्यावरणविद आते हैं कि भैया यहाँ पे खुदाई नहीं करना चाहिए, हमारे अभी हसदेव बचाओ का चल ही रहा है, है ना, हसदेव का क्या पूरा वही फिर से वेदांता ग्रुप वही चीजें आ रही है कि भैया वहां से पूरा कोल को हमको कोल निकालना है, कोयला निकालना है, तो पूरे वहां के जंगल जमीन को काटना है, तो अभी हसदेव बचाओ नदी चल अभियान चल ही रहा है। तो ये सब क्या होता है, प्रेशर ग्रुप होते हैं जो सरकार से वार्ता करते हैं या सरकार को उनकी अगर कोई नीति है जिसको लग रही है कि ये बदली बदलनी चाहिए तो सरकार पर प्रेशर बनाते हैं, ठीक, संगठन करते हैं, संगठन बनाते हैं, मांगों को रखते हैं, तो ये सब का क्या होता है, दबाव समूह का, ठीक। दबाव समूह विशेष समूह के हितों की रक्षा के लिए सरकार को प्रभावित करने का प्रयास करता है। अपने हितों की प्राप्ति के लिए ये समूह ज्ञापन, न्यायालय में याचिका जैसे संवैधानिक साधनों का साथ साथ प्रचार, हड़ताल, प्रदर्शन आदि भी करते हैं। कभी कभी होता है कि डायरेक्ट सरकार को प्रतिवेदन देते हैं, नहीं होता तो न्यायालय में याचिका करते हैं, या ऐसा लगता है कि भैया चलो हमको हड़ताल करना है, आंदोलन करना है, तो ये इनके क्या दबाव समूह के विभिन्न स्वरूप होते हैं या विभिन्न कार्यविधियां होती है जो जिससे क्या है अपनी बात सरकार तक पहुंचाते हैं। नियमित संगठन का रूप लेते हैं, जैसे कई बार कहते हैं chambers of commerce and industries, इनका एक प्रेशर ग्रुप है। कुछ ऐसे संगठन भी है जो किसी वर्ग विशेष के हितों की बात न करके पर्यावरण, शिक्षा, स्वास्थ्य, अंतर्राष्ट्रीय निधि आदि मामलों पर भी दबाव डालते हैं। मतलब क्या है, लोगों के हित और लोगों की मांग के अनुसार क्या है, प्रेशर ग्रुप क्रिएट होते हैं। कुछ लोग हो सकते हैं शिक्षा में सुधार के लिए, कुछ लोग को लगता है पर्यावरण बातों पर मुद्दा होना चाहिए, कुछ लोग को लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय जो नीति नियम में बन रहे हैं, जैसे किसी एक देश को हानि हो रही है, किसी एक देश को फायदा हो रहा है, तो उसको बैलेंस करने के लिए क्या करते हैं, प्रेशर ग्रुप बनाते हैं। तो प्रेशर ग्रुप के क्या है, अलग अलग डिमांड हो सकती है, अलग अलग हित हो सकते हैं और अलग अलग क्या होते हैं उनके प्रयास हो सकते हैं, ठीक। तो यही क्या होता है प्रेशर ग्रुप, ठीक है। चलो इससे संबंधित प्रश्न देख लेते हैं। लोकतंत्र में दबाव समूह की भूमिका क्या हो सकती है? दबाव समूह आंदोलन के कारण लोकतंत्र की जड़ें मजबूत होती हैं, है ना, कि भैया आपको कोई सरकार काम कर रही है तो वो क्या है, तानाशाह के रूप में काम नहीं कर सकती। प्रेशर ग्रुप समय समय पर क्या बताते हैं भाई कि आप सही क्या काम कर रहे हो, गलत क्या काम कर रहे हो, तो उससे क्या लोकतंत्र मजबूत होता है। शासकों के ऊपर दबाव डालना, लोकतंत्र में कोई अहितकारी गतिविधियां नहीं बशर्ते इसका अवसर सबको प्राप्त हो। मतलब क्या होता है, प्रेशर ग्रुप के दौरान क्या होता है, सभी को अवसर मिलता है अपनी बात रखने का।
सरकारें अक्सर थोड़े से धनी और ताकतवर लोगों के अनुचित दबाव में आ जाती है। तो क्या होती है, कभी कोई सरकारें बहुत ज़्यादा धनी लोगों का सुनती है, है ना, या पता चलता है कि वो व्यापारी के बारे में सुन रही है, तो क्या होता है, प्रेशर ग्रुप क्रिएट करके क्या है, वो अपनी बातें भी मांगती है। जैसे अगर स-, सिर्फ उद्योगपतियों की बात सुने तो किसान कहाँ जाएंगे, है ना, ये सिर्फ इंड-, हाईली IT industry लगा रही है तो किसान, अ, कृषक व्यापारी कहाँ जाएंगे। तो क्या होता है, ये दबाव समूह ही होते हैं जो क्या है, एक वर्ग विशेष को उठने नहीं देते, क्या करते हैं, संतुलन की स्थिति बना के रखते हैं। ठीक, चलो प्रश्न देख लेते हैं। दबाव समूह की विशेषताएं लिखिए। तो दबाव समूह की विशेषताएं क्या हो सकती है भाई? दबाव समूह सत्ता प्राप्त करने की कोशिश नहीं करते, ये सिर्फ क्या करते हैं, बदलाव लाने की कोशिश करते हैं। दबाव समूह का निर्माण तब होता है जब समान पेशे, हित, आकांक्षा, मत के लोग एक समान उद्देश्यों की प्राप्ति करने के लिए आए हों। दबाव समूह अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए नीति निर्माताओं को प्रभावित करते हैं। अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए समूह प्रचार प्रसार, प्रदर्शन, गोष्ठी, आंकड़े प्रकाशित करना, लाइबिंग कर, आदि करना, ये सब क्या करते हैं, दबाव समूह का कार्य होता है। ठीक है, कि भाई वो प्रकाशन करते हैं, प्रतिवेदन देते हैं, न्यायालय में याचिका करते हैं, तो ये सब क्या है, दबाव समूह के कार्य होते हैं। ठीक, चलो आगे आते हैं। ट्रेड यूनियन या मजदूर संघ, इससे आप क्वेश्चन नहीं आया है लेकिन हो सकता है आ जाए। तो ट्रेड यूनियन क्या होता है, मजदूर संघ, भाई अलग अलग फैक्ट्रियों में लोग काम करते हैं, आठ घंटे काम के फिक्स होते हैं, कहीं दस घंटे काम के हैं, या सरकार कर देती है कि चालीस रुपये आपको मिनिमम देना ही है पर डे का, तो ये सब क्या सरकार नियम बनाती है। लेकिन क्या वो फैक्ट्री वाले वैसा काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, उनका काम सही दिशा में जा रहा है नहीं आ रहा है, वेतन और मजदूरों को उनकी व्यवस्था सही मिल रही है कि नहीं, कि फैक्ट्री में पानी की व्यवस्था है नहीं, महिला है तो उनके सुरक्षा का ध्यान है कि नहीं, बच्चे हैं, अगर कोई महिला बच्चे को लेकर जा रही है तो उनके लिए रुकने का व्यवस्था है कि नहीं है, पानी की व्यवस्था है कि नहीं, बड़े फैक्ट्रीज में उनको ग्लव्स अच्छे से दिए गए कि नहीं, इलेक्ट्रिसिटी का व्यवस्था नहीं, तो ये सब क्या होते हैं, कानून बने होते हैं। ठीक है, अगर ये सब जो सरकार कानून बनाई है, उद्योगपति कहता है कि मैं सब दूंगा लेकिन वो नहीं देता है, तो मजदूर क्या करते हैं, संगठन बनाते हैं और संगठन के द्वारा क्या है, अपने मांग बढ़ते हैं, तो इसी को क्या कहते हैं, ट्रेड यूनियन। ठीक, कामगारों के वेतन, काम के घंटे, काम के हालातों को लेकर संघर्ष करने और मालिकों के सामूहिक रूप से सौदा करने के लिए संघ बनते हैं। कई संगठन मजदूर की स्व सहायता, एक दूसरे की सहायता के लिए भी बने हैं। इन बिखरे हुए संगठनों को राष्ट्रीय स्तर पर साथ लाने के लिए कांग्रेस के नेतृत्व में सबसे पहले 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना की गई थी। ठीक, स्वतंत्रता के बाद विभिन्न राजनीतिक दलों ने इसके केंद्रीय संगठन बनाए, मतलब क्या समय समय पर मजदूर संगठन बने। मेनली अगर संगठन की बात की जाए तो अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, हिंदू हिंदू मज, Hindu Mazdoor Sabha, Indian National Trade Union Congress, United Trade Union Congress, Centre of Indian Trade Union, Bharatiya Mazdoor Sangh. तो ये सब क्या है, अलग अलग मजदूर संघ हैं जो मजदूरों के हितों के लिए काम करते हैं। या लगता है कि इस फैक्ट्री में मजदूरों के साथ गलत काम हो रहा है, तो क्या करते हैं, वो मजदूर संघ के नेतृत्व में कुछ लोग जाते हैं, मजदूरों से बात करते हैं, फिर मजदूरों की जो मांग होती है वो क्या है, वहाँ के उद्योगपतियों के साथ रखते हैं। ठीक है, तो ये क्या होता है, मजदूर संघ का काम होता है। चलो आगे आ जाओ बच्चों।
जन सहभागिता में मीडिया की क्या भूमिका? जन सहभागिता मतलब लोगों की एक साथ लाने में, लोगों के सोच को बदलने में मीडिया की क्या भूमिका होती है? तो क्या होती भाई, मीडिया क्या है, जो वास्तविक परिप्रेक्ष्य है उसको दिखाती है, सरकारों के काम को दिखाती है, तुरंत वो एनालिसिस के साथ बताती है भाई कि क्या हुआ, कितने सरकार ने, पिछले सरकार ने क्या काम किया, कहाँ अच्छा काम किया, कहाँ सांप्रदायिकता फैलाई, या क्या क्या काम ऐसा हुए जो होना चाहिए थे, सरकार ने ध्यान नहीं दिया। तो इससे क्या जनमत संग्रह होता है। जनमत मतलब क्या होता है, लोगों को एक मानसिकता डेवलप होती है कि हाँ सरकार ने ये, वो एक परिदृश्य को देख पाते हैं कि सरकार ने सच में काम किया कि नहीं किया, सरकार ने जो बोला था उसके किया कि नहीं किया, तो ये एनालिसिस करवाते हैं, ठीक है। तो ये क्या जन सहभागिता में मीडिया की बहुत भूमिका होती है। तो क्या लिखेंगे भाई, तकनीक में सुधार के चलते आज देश विदेश की खबरें हमारे लिए सहज उपलब्ध हो जाती हैं। इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इसमें महत्वपूर्ण योगदान दिया है। संचार के ये साधन केवल सूचनाओं को पहुंचाने का कार्य नहीं करते, बल्कि जनमत बनाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मीडिया के माध्यम से ये लोग अपनी बात लोगों तक आसान प्रभावी ढंग से पहुंचा पाए, इसी कारण लोगों की बड़ी संख्या में आंदोलन को सहयोग प्राप्त हुआ, ठीक है। मतलब क्या है, अलग अलग टाइम में मीडिया क्या करती है, जैसे कोई आंदोलन हुआ तो उसको पूरा लोगों तक दिखाएगी। अगर कोई मांग रख रहा है, किसी पर्टिकुलर इंसान को कुछ बोलना है तो वो उनकी बात, कभी कभी होता है जैसे नोटबंदी हुई थी, है ना, तो मोदी जी आए मीडिया के माध्यम से ही हमको बताया। तो ये सब क्या होता है मीडिया का काम कि सरकार की योजनाओं, सरकार की बातों को लोगों तक पहुंचाना, लोगों की मांग है, लोगों के द्वारा कोई आंदोलन हो रहा है, हड़ताल हो रहा है या कहीं कोई एक्टिविटी हो रही है, वो क्या सरकार तक पहुंचाना या अन्य लोगों को भी बताना, तो ये सब क्या होता है मीडिया के प्रभाव होते हैं, ठीक। बदलते हुए समाज की जरूरतों के अनुसार मीडिया ने अनुसार मीडिया लोगों को शासन के भागीदारी के अवसर और नए विकल्प उपलब्ध करवाती है, शासन में जन सहभागिता बनाने में काम करती है, ठीक है। तो ये सब आंसर आपको डालने होंगे, ठीक। राजनीतिक दल की विशेषताएं, अंतिम क्वेश्चन है राजनीतिक दल की विशेषताएं। राजनीतिक दल मतलब समझ लो कांग्रेस है, भाजपा है, है ना, अलग तृणमूल कांग्रेस अलग अलग जगह क्या होती है, महाराष्ट्र में कई अलग अलग शिवसेना है, तो ये सब राजनीतिक दल होते हैं, है ना। तो ये क्या है, एकजुट होते हैं, इनके समान सोच होते हैं, समान हित होते हैं, सामाजिक परिवेश समान होते हैं, तो क्या होता है एक राजनीतिक दल बनता है। तो इनकी विशेषताएं देखें तो राजनीतिक दल में समान विचार वाले लोगों शामिल होते हैं। राजनीतिक दल का मुख्य उद्देश्य चुनाव लड़ना, सरकार में शामिल होना होता है। राजनीतिक दल अपनी नीतियों एवं कार्यक्रमों के माध्यम से जनमत को अपने पक्ष में करने का प्रयास करते हैं। राजनीतिक दल निर्वाचन जीतने के बाद अपनी नीतियों के अनुसार सरकार चलाते हैं, ठीक है। तो ये सब के राजनीतिक दल होते हैं। चलो अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं, जन सहभागिता में मीडिया की क्या भूमिका होती है। जन सहभागिता मतलब क्या, लोगों को एकजुट करने में मीडिया की क्या भूमिका होती है। तो क्या भूमिका होगी भाई, लोगों को क्या है वो सरकार के क्रियाविधि को बताएगी, ठीक है, सरकार द्वारा बनाए जा रहे कार्यक्रमों को बताएगी, चुनाव प्रक्रिया कैसे हो रही, संचालित हो रही वो ये बताएगी, ठीक है। लोगों की मांग को क्या है, जो लोगों की मांग है, डिमांड है, आंदोलन हो रहा है, उसको क्या है सरकार को बताएगी, बताएगी अपने मीडिया के माध्यम से। साथ ही क्या है वो लोगों को जागरूक करेगी। अलग अलग सरकार के द्वारा क्या क्या नियम बनाए जा रहे हैं या क्या संचालित हो रहा है, सरकार ने क्या काम किया, क्या गलत काम किया, उसको सामने रखेगी। तो ये क्या होता है, मीडिया का जन सहभागिता में काम होता है कि भाई वो लोगों को एक्चुअली स्वरूप दिखाती है कि भाई क्या काम होने थे, क्या काम हुए, तो वो क्या इस प्रकार क्या है, मीडिया क्या है जन सहभागिता में भाग लेती है, ठीक।
अगर मीडिया की बात की जाए तो आज तकनीकी सुधार के चलते क्या देश विदेश में हम जुड़ पा रहे हैं। संचार के माध्यम केवल सूचनाओं को पहुंचाने का कार्य नहीं करते, बल्कि वो क्या है, राजनीतिक संस्थाओं में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मीडिया के माध्यम से ये लोग अपनी बात लोगों तक आसान तरीके से पहुंचा पाते हैं। क्या करते हैं, जो राजनीतिक नेता है या कुछ भी है, वो मीडिया में अपना क्या करते हैं, इंटरव्यू देते हैं, जिससे क्या होता है और लोगों को उनके असली छवि के बारे में पता चलता है, वो क्या सोचते हैं या क्या वादे कर रहे हैं, है ना। सरकार के वादे हमको क्या मीडिया के थ्रू पता चलते हैं कि वो कोई भी घोषणा करते हैं, तो ये सब क्या मीडिया ही क्या हम तक पहुँचाती है। बदलते हुए समाज की जरूरतों के अनुसार मीडिया भी लोगों की चीज़ें बदलती है। वो ये बताती है कि भाई आज की आवश्यकता क्या है, कहाँ पे रोड बनने चाहिए, कहाँ पे फैक्ट्री लगनी चाहिए, या लोगों की कहाँ पे क्या मांग है, वो लोगों को अवेयर कराती है। मीडिया क्या तो सरकार के बहुत धनी कंपनियों के हाथों में होती है या अपने निहित स्वार्थ के लिए चैनल पत्रिकाओं का करती है। अब क्या है, कुछ ऐसे होते हैं कि जो सरकार पैसे दे देती है तो सिर्फ सरकार की गुणगान करती है, उनकी जो बुराइयां हैं या उनके जो गलत कार्य है उसको नहीं दिखाती है। और कुछ मीडिया ऐसी होती है जो निस्वार्थ भाव से एक्चुअल की चीजें बताती है, है ना। तो ये क्या मीडिया का अलग स्वरूप है। तो मीडिया बहुत ज्यादा सकारात्मक भी है, नकारात्मक भी है। लेकिन आज के डेट में देखा जाए तो क्या है, मीडिया क्या है, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, ठीक है। न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, इसके बाद क्या है, जो मीडिया है वो चौथा स्तंभ है, क्योंकि इन तीनों के कार्यों को मीडिया ही है जो आम जनता तक पहुंचाती है। तो जब मीडिया इन तीनों के कार्यों को आम जनता तक पहुंचाती है तो क्या है, लोगों में एक सोच डेवलप होती है। लोगों में एक सोच डेवलप होती है तो लोग क्या है, अपने आप में एक गुट बनाते हैं या एक जैसा सोच पाने के लिए मजबूर होते हैं, ठीक। तो क्या आप लिखेंगे, मीडिया आज लोकतंत्र में चौथे स्तंभ के रूप में कार्य कर रही है, जो विधायिका, न्यायपालिका, कार्यपालिका के कार्यों को लोगों तक पहुंचाती है। इस प्रकार मीडिया का भूमिका जन सहभागिता में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। मीडिया अपने विभिन्न कार्यों के द्वारा, प्रतिवेदनों के द्वारा या सरकार के कामों की विवेचना के द्वारा क्या करती है, लोगों को जागरूक करती है कि भाई एक्चुअल क्या चीजें होनी चाहिए और क्या चीजें कार्य हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस आंसर को लिखोगे। चलो अगले आंसर पे आ, अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। राजनीतिक दलों की विशेषताएं क्या है, क्या होती है भाई, वो एक द, एक सम, एक सामाजिक परिवेश से आते हैं, उनके उद्देश्य होते हैं, उनका उद्देश्य होता है कि भाई चुनाव लड़ना है, चुनाव में जीतना है, है ना, अपनी सरकार बनाते हैं। तो यही क्या है, राजनीतिक दलों की विशेषताएं होती है, ठीक है। राजनीतिक दल समान विचार वाले लोग शामिल होते हैं। राजनीतिक दल का मुख्य उद्देश्य चुनाव लड़ना, सरकारों में शामिल होना होता है। राजनीतिक दल अपनी नीतियों एवं कार्यक्रमों के माध्यम जनमत को अपने पक्ष में करते हैं, वो घोषणा करते हैं। तो सभी क्या है, भाजपा वाले अलग अलग घोषणा नहीं करेंगे, भाजपा वाले पूरा बैठेंगे और एक घोषणा पत्र बनाएंगे, फिर जो भी भाजपा का उम्मीदवार होगा वो क्या है, उसी घोषणाओं को दोहराएगा। राजनीतिक निर्वाचन जीतने के बाद अपनी नीतियों के अनुसार सरकार चलाते हैं, तो उन्होंने जो भी वादे किए होते हैं उसके अनुसार क्या कार्य करते हैं, लेकिन हालांकि हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं होता, वो क्या घोषणा तो कर देते हैं लेकिन फिर वो कई सालों तक भूल जाते हैं। लेकिन क्या होता है, कहीं ना कहीं क्या है, राजनीतिक दल एक समान कार्य करते हैं, ठीक।
अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में संगठन बनाने का अधिकार क्यों जरूरी है? तो लोकतंत्र में संगठन या समूह बनाने का अधिकार क्यों जरूरी है भाई? ताकि आप अपनी बातें लोगों तक पहुंचा सको, सरकार के सामने मांग रख सको, जन लोगों की जो प्रशासनिक कार्य है उसमें आप बता सको भाई कि कहीं पे रोड बनना है या कुछ मांग है, गाँव में शिक्षा के लिए स्कूल खुलवाना है, जो भी, तो आप क्या लोगों से कनेक्ट कर सको। इसलिए क्या लोकतंत्र में संगठन बनाने की आवश्यकता होती है, ठीक। लोकतंत्र में संगठन या समूह बनाने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, यह लोकतंत्र की एक बुनियादी आवश्यकता है। संगठन बनाकर लोग अपने हितों में काम करने हेतु सरकार पर दबाव डाल सकते हैं। संगठन के माध्यम से अपने हित में सामूहिक कार्य करना आसान हो जाता है। भाई आप अकेले जाके बात करोगे तो कोई आपकी बात सुनेगा क्या? वहीं आप लोग पूरे एक ग्रुप में चले जाओ तो भाई लोग देखेंगे अरे बाप रे अतका झन आथे, कहीं तो हो ही दादा, है ना। तो क्या होता है उस तरीके से क्या होता है, जब बहुत लोग इकट्ठे होते हैं ना तो एक मजबूती को दिखाता है, और जब आप मजबूत होकर जाते हो तो क्या आपने कॉन्फिडेंट आता है, तो अपनी बातें क्या आप अच्छे से रख सकते हो, ठीक। संगठन के माध्यम से लोग अपनी सुरक्षा के साथ साथ अपने अधिकारों को आसानी से क्या है लोगों तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। तो संगठन के कार्य बोला जाए तो क्या होगा, सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने में, हितों की रक्षा व मांग के लिए, शासन से वार्ता करने के लिए, नीतियों को लागू लोगों तक पहुंचाने के लिए, विकास कार्यों के लिए, प्रशासनिक पहुंच बनाए रखने के लिए। तो इन सब में क्या है संगठन का कार्य होता है, ठीक है, कि भाई वो प्रशासनिक अधिकारियों से मिलेंगे, लोगों की मांग को रखेंगे, विकास कार्यों के लिए कि भाई रोड बनना चाहिए, शिक्षा के लिए स्कूल बनना चाहिए, ये सब कार्य क्या है हम शासन को अवगत कराएंगे, नीतियों को लोगों तक पहुंचाएंगे, फिर बताएंगे भाई कि लोग सरकार ने ये नियम बताया, प्रधानमंत्री आवास योजना बनाया है, मुख्यमंत्री आवास योजना बनाया है, शासन से अपनी मांगों के लिए वार्ता करेंगे। तो ये सब क्या होता है विभिन्न संगठनों के काम होते हैं, ठीक है, या अधिकार होते हैं कि भाई उनको ये अधिकार मिला कि वो अपनी मांग अपनी बात क्या है सरकार तक रख सके, ठीक। तो बच्चों ये आपका पूरा चैप्टर था लोकतंत्र में जनसहभागिता, ये चैप्टर खत्म हुआ। अब आपका एक ही चैप्टर बचा इतिहास का, वो हम क्या है कल में खत्म कर देंगे। उसके बाद पूरा चैप्टर आपके खत्म, एसएसटी कंप्लीट हो जाएगा। और मेरे को लगता है भाई मैं इतनी कॉन्फिडेंट हूँ कि मेरे बच्चे एसएसटी में पूरा क्या है अस्सी पचहत्तर जो लेके आएंगे, ठीक है, मतलब क्या है झंडा गाड़ के आएंगे और क्या है पूरा मार्च मिशन में जीत फतेह करके आएंगे, ठीक है। तो बच्चों बिल्कुल नहीं डर रहा है, बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हो, बहुत अच्छे से लिख रहे हो, बहुत अच्छी, थोड़ा सा कठिन समय भी लगता है पेपर का, लेकिन ये कि बहुत मौज का समय कि ये दिन ना दोबारा आएगा, ठीक है। तो इसको बड़े मजे से लो, अच्छे से तैयारी करो, जो भी कुछ डाउट है तुरंत क्लियर करते चलो। तो अपने एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक और लिखने की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करते रहो, ठीक है बच्चों। तो हम अगले वीडियो में मिलते हैं, बेस्ट ऑफ लक।